याद रहे कि संसार ज़रूरत के नियम पर चलता है। सर्दियों में जिस सूरज का आपको बेसब्री से इंतज़ार रहता है, गर्मियों में वही सबसे अधिक तिरस्कृत भी होता है। मतलब ये कि आपकी कीमत तब होती है जब आपकी ज़रूरत होती है। 11 सितंबर 2019 के मॉर्निंग न्यूज़ के साथ मैं आप सभी की सेवा में उपस्थित हूँ। आज की न्यूज़ में थोड़ी सी डिले हुई है, उसके लिए सॉरी। ये कंडीशनल फ्रेंड्स, कभी कभी ऐसा हो जाता है। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में कट ऑफ को लेकर नब्बे सत्तानवे के जो समर्थक हैं वो आज लखनऊ में हैं और जोरदार प्रदर्शन SCERT पर कर रहे हैं। उनकी मांग में मुख्य रूप से ये शामिल है कि लगातार पिछली कई भर्तियों में पिछली कई तारीखों पर एजी साहब उपस्थित नहीं रहे, तो कल 12 सितंबर को होने वाली जो सुनवाई है उसमें एजी साहब का उपस्थित होना सुनिश्चित किया जाए और उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती को नब्बे सत्तानवे पर पूरा किया जाए और बहुत जल्द इस पूरे प्रकरण का अंत किया जाए, ताकि जो एक लंबा इंतज़ार अभ्यर्थियों ने किया है उस इंतज़ार का अंत हो सके और जो लोग चयनित होंगे वो लोग अपनी जॉब पर होंगे, जो लोग चयनित नहीं होंगे वो लोग एक नई लड़ाई यानी कि एक नए एग्ज़ाम की तैयारी में लग सकें। कम से कम उनका भविष्य अतिशीघ्र सुनिश्चित हो सके कि किस प्रकार से आगे उनको क्या करना है। तो इसके लिए ज़रूरी ये होगा कि वो चाहते हैं कि अतिशीघ्र सरकार के द्वारा इस पर कोई एक फाइनल डिसीजन लिया जाए और भर्ती को आगे बढ़ाया जाए। हालांकि फ्रेंड्स, एलटी ग्रेड के बारे में भी आज से धरना प्रदर्शन शुरू हो रहा है और अभ्यर्थी ये मांग कर रहे हैं कि एलटी ग्रेड का जो परिणाम है वो भी अतिशीघ्र जारी किया जाए, क्योंकि रिपोर्ट आ गई है तो आयोग इसका परिणाम क्यों जारी नहीं कर रहा है, इसको लेकर भी अभ्यर्थी खासे उत्तेजित हैं। अक्टूबर तक नई शिक्षा नीति लाने की तैयारी के बारे में बात हो रही है। कहा यह जा रहा है कि पिछले पाँच सालों से अस्तित्व में आने का इंतजार कर रही नई शिक्षा नीति को मानव संसाधन विकास मंत्रालय अगले माह अगली जामा पहना सकता है, इसकी तैयारी चल रही है। और दोस्तों आपको बता दें कि जो ड्राफ्ट जारी हुआ था तो उसमें अब तक दो लाख सुझावों का जो अध्ययन है वो कर लिया गया है और 21 सितंबर को राज्यों के शिक्षा मंत्रियों की बैठक बुलाई गई है। मानव संसाधन विकास मंत्रालय के एक उच्च अधिकारी ने यह बताया कि सरकार के 100 दिन पूरे हो गए हैं, लेकिन विभागों को काम पूरा करने के लिए 15 अक्टूबर तक का समय दिया गया है। एक्चुअली में अधिकारी ने कहा कि राज्यों की आपत्तियों को दूर करने के लिए 21 सितंबर को राज्यों के शिक्षा मंत्रियों की बैठक बुलाई गई है। अक्टूबर 2015 में तत्कालीन मानव संसाधन विकास मंत्री स्मृति ईरानी ने नई शिक्षा नीति बनाने की प्रक्रिया शुरू की थी और इसके लिए पूर्व कैबिनेट सचिव टी एस आर सुब्रमण्यम की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया था। इस समिति ने देश भर में करीब दो लाख पचहत्तर हजार बैठकों से मिले सुझावों के आधार पर अपनी रिपोर्ट तैयार करके मई 2016 में मंत्रालय को सौंप दी थी और 1 जुलाई 2016 में कैबिनेट के फेरबदल में स्मृति ईरानी को मानव संसाधन विकास मंत्रालय से विदाई मतलब मिल गई और उसके उनके स्थान पर प्रकाश जावड़ेकर आ गए। जावड़ेकर ने सुब्रमण्यम की रिपोर्ट को महज एक इनपुट दस्तावेज बताया और कहा कि नई शिक्षा नीति का मसौदा के लिए इसरो के पूर्व अध्यक्ष के कस्तूरी रंगन को सौंप दिया गया और इन्होंने एक ड्राफ्ट बनाकर जो तैयार किया है उसमें लगभग बहुत सारे सुझाव आए हैं और उन सुझावों का अध्ययन करने के बाद इसे अक्टूबर से लागू करने की कोशिश की जा रही है। तो देखना है कि क्या ये अक्टूबर से लागू हो पाएगा और उसके बाद शिक्षा में क्या बदलाव आएगा। फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो भर्तियाँ वर्तमान में गतिमान हैं उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ने वाला है। आगामी जो शिक्षक भर्तियाँ होंगी, अगर नई शिक्षा नीति लागू होगी तो उसमें नए नियम लागू हो सकते हैं। It's possible but not sure. चलिए बात करते हैं अब स्कूली शिक्षा के बारे में। तो जैसा कि आपको पता है कि पूरे भारत में जितने भी यूनिवर्सिटीज़ और डिग्री कॉलेजेस हैं, पीजी कॉलेजेस हैं, वो सारे जो होते हैं यूजीसी के द्वारा जो नियम कानून बनाए जाते हैं उसको फॉलो करते हैं। लेकिन अलग-अलग राज्यों की जो अलग-अलग स्कूली शिक्षा है उसके लिए कोई भी एक यूनिवर्सल नियम नहीं है और ना ही कोई ऐसी रेगुलेटरी है, ना ही कोई ऐसी संस्था है जो अलग-अलग राज्यों को एक समान स्कूली शिक्षा देने के लिए उनको बाध्य कर सके, उस पर निगरानी रख सके। तो एक नए आयोग का गठन हो सकता है और एसईसी यानी कि स्कूली शिक्षा आयोग, स्कूल एजुकेशन कमीशन जैसी एक संस्था, या संभावित है कि ऐसा ही कोई नाम होगा, जैसी संस्था के गठन के बारे में इस समय एमएचआरडी सोच रहा है और निर्णय ये लिया जा रहा है कि आगामी कुछ समय के बाद एक ऐसी संस्था बनाई जाए पूरे देश के लिए जो कि हर प्रदेश की, हर राज्य की जो ये स्कूली शिक्षा है उसको एक समान स्टैंडर्ड प्रदान किया जा सके। वास्तव में ये ज़रूरी भी है क्योंकि अलग-अलग राज्यों में जो स्कूली शिक्षा होती है वो अलग-अलग स्तर की होती है और जब किसी भी ऑल इंडिया लेवल के किसी कंपटीशन की तैयारी ऐसे बच्चे करते हैं तो क्योंकि उनकी स्कूली शिक्षा अलग होती है तो उनको तैयारी करने के लिए काफ़ी अलग-अलग पैटर्न को फॉलो करना पड़ता है और एक समान लेवल पर आने के बाद उन्हें बहुत अधिक कठिनाइयों को भी झेलना पड़ता है। तो ये ज़रूरी है और ये सरकार का एक अच्छा कदम होगा। हालांकि फ्रेंड्स, प्रस्तावित नई शिक्षा नीति में स्कूली शिक्षा को मजबूती देने के लिए नियामक बनाने का जो प्रस्ताव है उस पर अभी हर चीज़ ड्राफ्ट के अंतर्गत है। देखते हैं कि ये नया जो आयोग होगा वो अस्तित्व में कब आता है। एडेड अल्पसंख्यक विद्यालयों में फंसी भर्ती, मतलब ये कहा गया था कि जो अल्पसंख्यक स्कूल और कॉलेज हैं वहाँ का जो मैनेजमेंट है वो डायरेक्ट अध्यापकों शिक्षकों की भर्ती करता है, तो अब ऐसा नहीं होगा। सरकार अब इन पर जो है नियंत्रण रखेगी और ये कहा गया था कि टीसीएस के माध्यम से एक रिटन एग्ज़ाम होगा और इसके आधार पर मेरिट में जो लोग शीर्ष पर आएंगे उनमें से अल्पसंख्यक स्कूलों को चयन करना होगा। लेकिन इस व्यवस्था से प्रबंधक सहमत नहीं है और मामला फिलहाल हाई कोर्ट में है। और दोस्तों, भारतीय संविधान में दिए गए प्रावधान के अनुसार जो अल्पसंख्यक स्कूल और कॉलेज के मैनेजर हैं वो कह रहे हैं कि धार्मिक एवं भाषाई अल्पसंख्यक संस्थाएं संरक्षित हैं, संविधान में संशोधन का अधिकार सिर्फ संसद में है और ऐसे में प्रदेश सरकार का आदेश अनुचित और अल्पसंख्यक संस्थाओं के अधिकारों का हनन करने वाला है। इन संस्थाओं को अधिकार है कि वह चयन समिति गठित कर नियुक्ति कर सकती हैं। नियुक्ति करने के बाद उनके अनुमोदन के लिए जिला विद्यालय निरीक्षक के पास भेजा जाता है। यदि DIOS एक महीने में अनुमोदन नहीं करते हैं तो ये अपने आप अनुमोदित मान लिया जाता है। तो सरकार ने ये जो बदलाव किया है मेरे हिसाब से बहुत सही है, क्योंकि कोई भी संस्था हो उसमें योग्य शिक्षक ही होने चाहिए और प्रतियोगी यानी कि प्रतियोगिता तो होनी चाहिए ताकि जो लोग अधिक योग्य हैं उनको जॉब मिले और प्रबंध तंत्र की जो मनमानी है उस पर रोक लगे। यह एक बेहतर प्रयास है। हालांकि जो मैनेजर वगैरह हैं वो चाहते ये हैं कि जो उनका एक एकाधिकार है नियुक्ति संबंधित वो उनके हाथ से ना जाने पाए। एनीवे, देखते हैं कि कोर्ट इस पर क्या डिसीजन देता है। और दोस्तों, माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की टीजीटी पीजीटी परीक्षा 2016 का परिणाम और टीजीटी पीजीटी 2019 के नए पदों की घोषणा को लेकर प्रतियोगी मोर्चा 11 सितंबर से यानी कि आज से धरना प्रदर्शन भी कर रहा है। सीटेट दिसंबर 2019 के बारे में बात कर लेते हैं तो 19 सितंबर तक ऑनलाइन आवेदन, सॉरी 18 सितंबर तक ऑनलाइन आवेदन लिए जाएंगे। 19 अगस्त से ऑनलाइन आवेदन की जो प्रक्रिया हुई थी वो शुरू हुई थी और इसका जो एग्ज़ाम होगा वो 8 दिसंबर को होगा। आपको बता दें कि जब तक आपने अपनी फ़ीस सबमिट नहीं की है तब तक आप चाहें तो अपनी एंट्रीज को बदल सकते हैं, नया फॉर्म आप सबमिट कर सकते हैं। लेकिन अगर एक बार आपने अपनी फाइनल फ़ीस जमा कर दी तो उसके बाद आप फॉर्म में बदलाव सिर्फ एक कंडीशन में कर सकते हैं। कब? 27 सितंबर से लेकर 3 अक्टूबर के बीच में साइट जो होगी वो रीओपन होगी करेक्शन के लिए, स्पेशली फॉर करेक्शन। और इस दौरान ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने अपने नाम में, पिता के नाम में, माता के नाम में, अपने डेट ऑफ बर्थ में, कैटेगरी में या फिर डिफरेंसली एबल्ड कैटेगरी में, या फिर उन्होंने अगर पेपर 1 ऑप्ट किया है, 1 2 दोनों ऑप्ट करना चाहते हैं तो इसके लिए भी, और इसी के साथ साथ subject for paper 1, first choice of centre, language जो उनकी होगी for 1 and 2 opted, address of correspondence and the name of institution, college, university from where he she has obtained the B Ed degree, diploma, elementary education वगैरह, वो ये सारी चीज़ें बदल सकेंगे। लेकिन ये सब वो बदलाव कर सकेंगे कब? 27 सितंबर से लेकर 3 अक्टूबर के बीच में। तो आपको फॉर्म सावधानी से भरना है। अगर कोई त्रुटि आपने कर दी है तो घबराने की आवश्यकता नहीं है। 27 सितंबर से 3 अक्टूबर के बीच में आप अपने आवेदन में संशोधन कर सकेंगे। दोस्तों, हमारा ये जो Android App है वो प्ले स्टोर पर मौजूद है, आप चाहें तो इसे डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत अधिक अच्छी और लेटेस्ट अपडेट्स आपको यहाँ पर मिलती रहेगी। बहुत सारे एजुकेशनल मटेरियल और PDF की भी आप यहाँ पर आकर डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये सेशन आपको बहुत अधिक यूजफुल और नई अपडेट्स देता होगा। Thank you so much. मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए हैव ए ग्रेट डे।